तो गाइस यहाँ पे आप में से जो बंदे GTA 5 खेलते हैं उनको पता होगा कि GTA 5 में हमें दो ऑप्शन मिलती है प्ले करने की, ऑफलाइन, ऑनलाइन। एंड यहाँ पर गाइस मैं आप सभी लोगों को बताऊं कि आप में से बहुत ज़्यादा बंदे ऐसे होंगे जिनको पता ही नहीं होगा कि ऑफलाइन एंड ऑनलाइन इन दोनों में कितना ज़्यादा फर्क है और क्या क्या यहाँ पे आप सभी लोगों को फर्क देखने के लिए मिल सकता है GTA 5 online and offline के बीच। एंड आप सभी लोगों को आज की वीडियो देखकर यह भी पता लगेगा कि GTA 5 online आपको प्ले करनी चाहिए या फिर ऑफलाइन, किसमें ज़्यादा मजा है, किसमें GTA 5 को ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो, किसमें आपको मजा आएगा। तो यहाँ पे आज की वीडियो में हम सब लोग इन दोनों के डिफरेंस के बारे में बात करेंगे। तो जल्दी से गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप में से जो बंदे सबसे पहले GTA 5 खेलते होंगे उनको पता होगा GTA 5 का स्टोरी मोड जो कि ऑफलाइन मोड है। एंड यहाँ पर आप सभी लोगों को क्या मिलता है, आप सभी लोग मिशंस करते हो, कैंपेन मिशंस को यहाँ पे कंप्लीट करते हो, थोड़े बहुत बाद में साइड मिशंस भी आते हैं। बट यार गाइस यहाँ पे एंड में जाकर होता क्या है, एंड में जाकर गेम खत्म हो जाती है, यानी कि गेम एंड हो जाती है और उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते। बस आप भाई घूम सकते हो, फ्री रोम कर सकते हो, मोड्स डाल सकते हो, उससे थोड़ा मजा आ जाएगा। बट यहाँ पर your game will end like a movie, क्योंकि भाई जैसे मूवी का एंड हो जाता है वैसे ही आपकी गेम का भी एंड हो जाएगा। बट वहीं पे बात करें ऑनलाइन की, भाई ऑनलाइन एंड ही नहीं होती, because वहां पर अपडेट्स आते रहते हैं, मिशंस आते रहते हैं, वहां पर खत्म ही नहीं होते। क्योंकि गाइस मैं आपको बता दूं ऑनलाइन में न्यू न्यू मिशंस है, ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा अपडेट्स आते हैं, जिसके साथ क्या होता है न्यू न्यू हीस्ट आती है, जिसको करने में लिटरली बहुत मजा आता है। अगर आपने ऑफलाइन हीस्ट प्ले की है ना तो भाई भूल जाओ, वो तो हीस्ट होती ही नहीं, असली हीस्ट होती है ऑनलाइन हीस्ट। Because guys आप सभी लोगों को मैं बता दूं, अगर आप ऑनलाइन GTA 5 को प्ले करोगे तो आपको भाई जो मिशन मिलेंगे वो भाई बहुत ही फाड़ू होते हैं। यहाँ पर आपको कुछ अलग सीन्स मिलते हैं। यहाँ पर आप सभी लोगों को ऑनलाइन में जो मिशन मिलेंगे वो GTA 5 online से ज़्यादा अच्छे होंगे। स्टोरी मोड बहुत अच्छा है भाई ऑफलाइन का, उसके बाद की बात कर रहा हूँ, आप ऐसा मत कहो कि ऑफलाइन का जो स्टोरी मोड है वही बेकार है, वो गाइस अच्छा है। बट यहाँ पर मैं आपको बता दूं ऑनलाइन में जो मिशन मिलते हैं वो बहुत ही एडवांस एंड बढ़िया होते हैं। यहाँ पर एक और चीज जो कि गाइस आप सभी लोग ऑफलाइन में नहीं कर सकते वो है गाइस अपने दोस्तों के साथ प्ले करना। ये तो सबको पता होगा ऑफलाइन और ऑनलाइन का ये बड़ा फर्क है। आप अगर अपने दोस्तों के साथ को-ओपी प्ले करना चाहते हो और कुछ भी मजे लेना चाहते हो तो आप ऑफलाइन में नहीं ले सकते, वो आपको ऑनलाइन में मिलेंगे। उसके लिए गाइस आप सभी लोगों को GTA 5 online play करनी पड़ेगी। इसीलिए मैं आपको बता दूं ऑफलाइन में आप अपना मल्टीप्लेयर बिल्कुल भी प्ले नहीं कर सकते। वहीं पे बात करें गाइस ऑफलाइन में यहाँ पे ऑनलाइन का एक और फर्क के बारे में, जो कि भाई यहाँ पे गाड़ियों और भाई जितने भी यहाँ पर व्हीकल्स होते हैं और यहाँ पर जितनी भी प्रॉपर्टीज होती हैं उसका फर्क यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा। GTA 5 online जब आप प्ले करोगे तो आप अलग अलग प्रॉपर्टीज को परचेज कर सकते हो एंड यहाँ पर वो अपनी खुद की कमाई की परचेज करोगे। Because यहाँ पर जब आप ऑफलाइन प्ले करते हो तो यहाँ पर होता क्या है कि आप सभी लोग कहीं जब ऑफलाइन प्ले करते हो तो आपको जो पैसा मिलता है वो गाइस बहुत ही ज़्यादा दूसरे तरीके से मिलता है, यानी कि आप भाई मोड लगाकर पैसा कमा सकते हो या फिर और सीन कर कर पैसा कमा सकते हो। बट ऑनलाइन में क्या होता है गाइस, ऑनलाइन में आप सभी लोगों को खुद की कमाई का पैसा कमाना पड़ता है, उससे उसको ही खर्च करना पड़ता है, जो कि गाइस आप सभी लोगों को मिशंस कर कर मिलेगा, जिसमें गाइस ज़्यादा मजा आता है एज कंपेयर टू ऑफलाइन का पैसा, यानी कि अंधा पैसा, ब्लैक मनी। वहीं पर गाइस GTA 5 online की अगर आप गाड़ियों देखोगे, गाड़ियों को देखोगे तो गाइस यहाँ पर आपको उड़ने वाले यहाँ पर व्हीकल्स मिलते हैं जिसको लेकर आप उड़ सकते हो। एंड यहाँ पर बहुत ही खतरनाक खतरनाक बाइक्स, गोस्ट राइडर बाइक, मैंने बहुत तरीके की गाइस यहाँ पे बाइक्स देखी है ऑनलाइन में जो कि आप परचेज कर सकते हो। अगर आप ऑनलाइन में अपना फ़ोन खोलकर कोई नई गाड़ी को परचेज करोगे तो गाइस यहाँ पे अलग अलग तरीके की गाड़ियाँ, मोस्टर ट्रक्स, टैंक्स, बहुत कुछ होता है जो कि गाइस यहाँ पे ऑफलाइन में नहीं होता, वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन में ही मिलता है। ऑफलाइन में मिल सकता है अगर आप मोड्स लगाते हो, बट ऑनलाइन में गाइस वो गाड़ी इतनी ज़्यादा अच्छी मिलती है आप सभी लोगों को देखने के लिए, उसको आप परचेज करोगे और आप सभी लोगों को गाइस बिल्कुल मजा आ जाएगा उसको प्ले करने में। GTA 5 offline में जैसे आपको पता है गाइस बिल्कुल लिमिटेड गाड़ियां हैं, बट यहाँ पर ऑनलाइन में अनलिमिटेड है, बहुत तरीके की गाड़ियाँ होती हैं, तो इसीलिए मुझे GTA 5 online ज़्यादा अच्छा लगता है, इस मामले में भी अच्छे लगता है मुझे GTA 5 online। वहीं पे बात करें गाइस अगले फर्क की, गाइस यहाँ पे GTA 5 offline में जितने मर्जी मोड लगा लो, आप सभी लोगों का गाइस यहाँ पे आप सभी लोगों का जो पैसा होता है वो अनलिमिटेड होता है, आपकी हेल्थ अनलिमिटेड होती है, आप इनविंसिबल होते हो, आपको कोई भी मार दे आपको कुछ नहीं होता। बट गाइस यहाँ पर ये सारी चीजें आप ऑनलाइन में नहीं कर सकते। ऑनलाइन गाइस आप सभी लोग को हेल्थ कम मिलेगी, जिसके साथ आपको करने में भी मजा आएगा प्ले करने में, because आपको अगर मिशन प्ले करोगे तो आप बार बार मरोगे, उसमें आपके अंदर हाइप जनरेट होगी कि अब तो भाई इसको खेलना है, इसको कंप्लीट करना है। ऑफलाइन में तो भाई आसानी हो जाती है because आप यहाँ पे अनलिमिटेड हेल्थ लगा लेते हो, मरते हैं नहीं, जो मर्जी कर लो। बट यहाँ पर अगर आप सभी लोगों को भाई ऑफलाइन ऑनलाइन की बात करूँ तो ऑनलाइन में यही होता है, आपको अनलिमिटेड हेल्थ नहीं मिलेगी, कोई मोड वहाँ पे काम नहीं करेगा, करेगा तो भाई आप बैन हो जाओगे। एंड यहाँ पर आप सभी लोग यहाँ पे आप सभी लोग अगर पुलिस हटानी हो तो आपको भागना पड़ेगा पुलिस से, आप गाइस यहाँ पे चीट नहीं लगा सकते जिसके साथ आपकी पुलिस हट जाएगी, आपको भाई खुद भाग कर हटानी पड़ेगी। यहाँ पर गाइस ये मेजर मेजर चीजें जो मैंने आपको बतानी थी ऑफलाइन एंड ऑनलाइन के बारे में। बट अब बात करें कंक्लूजन के बारे में, मुझे पता है मैंने बहुत चीजें छोड़ दी होंगी। सो गाइस यहाँ पे कंक्लूजन की बात करें तो यही है कि अगर आप ऑफलाइन प्ले करोगे तो आपको भाई स्टोरी मोड मिलेगा जिसको आपको जरूर प्ले करना चाहिए। उसको जब आप एक बार कंप्लीट कर दोगे उसके बाद ऑनलाइन में आओ, ऑनलाइन में आकर सारे मिशन हैं जो चीजें मैंने आपको बताई उनको ट्राई करो, उनमें ज्यादा मजा आएगा ऑफलाइन से। ऑफलाइन जब भाई स्टोरी मोड के बाद आप जो करते हो उसमें बिल्कुल मजा नहीं आएगा, स्टोरी मोड के बाद आपको लगेगा कि खत्म है। बट ऑनलाइन में ऐसा होगा कि अगर आप भाई यहाँ पे स्टोरी मोड ऑफलाइन का कंप्लीट कर देते हो उसके बाद ऑनलाइन में आ जाओ, ऑनलाइन में गाइस आप सब लोग चीजें करो, उसमें आपको GTA 5 में मजा आएगा। बट ये चीजें करने से पहले स्टोरी मोड जरूर प्ले करना, उसके बाद ऑनलाइन में आना, ऐसे नहीं है सीधा ऑनलाइन में आ जाओ, ये मेरे कहने का मतलब ये था। बट हाँ ऑनलाइन ज़्यादा अच्छी है, ऑनलाइन ज़्यादा बढ़िया है, ज़्यादा चीज़ें हैं ऑनलाइन में, तो आप सभी लोगों को ऑनलाइन जरूर प्ले करनी चाहिए स्टोरी मोड के बाद, जैसे मैंने आपको बता दिया। I hope आप सभी लोगों को चीज़ें पता लगी होंगी ऑफलाइन एंड ऑनलाइन के मसाले के बारे में। अगर आप सभी लोगों को पता लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना जितनी जल्दी हो सके। एंड मैं मिलूंगा आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। एमिनम से फास्ट हूँ ना थोड़ा बहुत।